हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय Samvad lekhan। संवाद यानी बातचीत करना। एक दूसरे को अपनी बात समझाने तथा समझने के लिए हम जो बातचीत करते हैं उसे ही संवाद कहते हैं। जैसे बच्चों, यहाँ पर कुछ Samvad lekhan के उदाहरण दिए हैं। पहला संवाद है दो मित्रों निहित और मुकेश के बीच संवाद। नितिन कहता है, मुकेश तुम कहाँ जा रहे हो? मुकेश बोला, मैं पार्क में टहलने जा रहा हूँ। नितिन, रुको, मैं भी तुम्हारे साथ पार्क में चलता हूँ। मुकेश, ठीक है चलो। नितिन कहता है, अरे वाह, यह पार्क तो बहुत सुंदर है, क्या तुम रोज यहाँ आते हो? मुकेश, हाँ मैं तो रोज ही आता हूँ। नितिन, अब से मैं भी रोज यहाँ टहलने के लिए आया करूँगा। तो मुकेश कहता है, यह तो बहुत बढ़िया बात है। आइए अगला संवाद पढ़ते हैं, माँ और बेटी के बीच संवाद। माँ कहती है, अंशिका बेटी उठो। अंशिका, माँ मुझे सोने दो, आज स्कूल नहीं जाना, आज रविवार है। माँ, हाँ मुझे पता है, उठो और नहा धोकर नाश्ता कर लो। अंशिका, माँ मैं थोड़ी देर में नाश्ता कर लूंगी। माँ कहती है, नहीं अंशिका, पता है आज तुम्हारी दादी गांव से आने वाली है। अंशिका, अच्छा दादी आने वाली है, वे कब तक आएंगी? माँ कहती है, वे लगभग दस बजे तक आ जाएंगी। अंशिका, ठीक है माँ, मैं नहा धोकर नाश्ता कर लेती हूँ। माँ बोलती है, ठीक है अंशिका, अब जल्दी उठो। तो बच्चों, इस तरह से हम एक दूसरे की बातचीत को लिखते हैं, इसे ही कहते हैं संवाद। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।